कोरोना महामारी के बीच स्नातक अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएँ शुरू हो गई हैं। अंतिम सेमेस्टर के साथ ही री अपीयर की परीक्षाएँ भी होंगी। प्रदेश में करीब सैंतीस हजार विद्यार्थी एक केंद्रों में परीक्षा देंगे। रविवार को अवकाश के दिन कॉलेजों में तैयारी को अंतिम रूप दिया गया और परीक्षा केंद्रों को सैनिटाइज किया गया था। पहले दिन अंतिम सेमेस्टर के संगीत और गणित विषय का पेपर होगा। चौथे सेमेस्टर के री अपीयर में पर्यटन व पेंटिंग और दूसरे सेमेस्टर के संस्कृत और जूलॉजी की परीक्षा होगी। सुबह आठ बजे ही छात्र कॉलेजों में पहुँचने शुरू हो गए और गेट पर छात्रों को सैनिटाइज और थर्मल स्कैनिंग के बाद ही प्रवेश दिया गया। कॉलेज स्टाफ भी दस्ताने मास्क पहनकर ड्यूटी पर पहुँचे। हर एक घंटे बाद हाथों को सैनिटाइज करना होगा। शारीरिक दूरी के नियम को देखते हुए सीटिंग प्लान बनाया गया है और दो मीटर की दूरी रखी गई है। छात्रों को हर एक घंटे बाद हाथ सैनिटाइज करने होंगे। आर के एम वी कॉलेज के सुपरिटेंडेंट डॉक्टर अनिल ठाकुर ने कहा कि शिक्षा विभाग और विश्वविद्यालय की गाइडलाइन के मुताबिक ही परीक्षाएँ करवाई जा रही हैं और छात्रों का टेम्परेचर चेक करने और सैनिटाइज करने के बाद ही कॉलेज में आने दिया जा रहा है और परीक्षा हॉल में सामाजिक दूरी को ध्यान में रखा जा रहा है।
और यहाँ जो भी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है, हम उसको फॉलो कर रहे हैं। जो भी गवर्नमेंट की, हिमाचल गवर्नमेंट की गाइडलाइंस हैं और यूनिवर्सिटी की गाइडलाइंस हैं, प्लस यूजीसी की गाइडलाइंस हैं, हम उन सबको फॉलो कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा अच्छा।
उसके हिसाब से ही हमने ये एग्ज़ाम हॉल में हमने हर स्टूडेंट के बीच में दो मीटर के आसपास का डिस्टेंस रखा हुआ है।
है तो किस तरह से? ठीक है सर।
जहाँ हमारी कैपेसिटी हॉल की पहले 200 की थी, हम 200 स्टूडेंट बिठाते थे, आज हमने साठ ही बिठाए हैं और ऐसा ही आगे भी रहेगा।
तो कितने अगर ऑल ओवर स्टूडेंट आज कितने एग्ज़ाम है अगर फोर हंड्रेड है।
अप्रॉक्सीमेटली 400 स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम है, 400 के आसपास।
अगर सर जैसे थर्मल स्कैनिंग यहाँ पे
कहा था कि उनको नहीं, आज नहीं उनका होगा एग्ज़ाम, उनका यूनिवर्सिटी बाद में एग्ज़ाम करेगी अगर कोई किसी को टेम्परेचर है।
अगर ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ बातचीत करने।
Thank you.
जहाँ पहले 200 बच्चे बैठते थे, वहाँ 60 बच्चे बिठाए गए हैं। उन्होंने कहा कि किसी छात्र को उन्होंने कहा कि किसी छात्र का टेम्परेचर ज़्यादा आता है तो उन्हें वापस भेजा जाएगा और उनका पेपर बाद में लिया जाएगा। पीएलटीवी के लिए शिमला से पुष्पेंद्र की रिपोर्ट।